आज हम स्टडी करेंगे Lipids के बारे में और Lipids जो हैं वो बायोमोलिक्यूल हैं। और ये जो बायोमोलिक्यूल हैं ये किससे मिलके बने हुए हैं? हाइड्रोजन और कार्बन से, इसलिए हम कहते हैं कि ये क्या है? हाइड्रोकार्बन। जैसे यहाँ पर हम अपने सामने डायग्राम में भी देख रहे हैं जिसमें हम लिपिड का फैट्स का स्ट्रक्चर देख रहे हैं और इसमें हम देख रहे हैं कि ये किन से मिलकर बना हुआ है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। अगर हम ज़्यादातर देखें तो इसमें क्या मौजूद है? कार्बन और हाइड्रोजन, इसलिए हम कहते हैं कि ये हैं हाइड्रोकार्बन्स। अब ये जो हाइड्रोकार्बन्स हैं ये साथ में और क्या बनाते हैं, हम देख रहे हैं कि ये बिल्डिंग ब्लॉक है लिविंग सेल्स का। जैसे कि यहाँ पर अगर हम अपने सामने देखें डायग्राम में तो हम एक सेल की डायग्राम देख रहे हैं। हम देख रहे हैं सेल के बाहर एक मेम्ब्रेन मौजूद होती है, यानी कि एक झिल्ली सी मौजूद है, और इसके अंदर अगर हम देखें तो और भी स्ट्रक्चर मौजूद हैं। तो अगर हम इसकी मेम्ब्रेन को थोड़ा बड़ा करके देख लें तो जैसे कि यहाँ पर हम अपने सामने देख रहे हैं कि हमने इसकी जो आउटर लेयर है, आउटर मेम्ब्रेन है, जिसे कि सेल मेम्ब्रेन कहा जाता है, उसे बड़ा करके इनलार्ज करके अपने सामने रखा है। अब जब हम इनलार्ज करके देख रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर ये जो हमें स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है जिसमें बॉल और उसके साथ यूं लाइंस नज़र आ रही हैं, ये क्या है? ये भी Lipids हैं। इसके अलावा अगर हम देखें कि Lipids में क्या-क्या चीज़ें आती हैं तो हम देखते हैं कि Lipids में फैट्स आते हैं, ऑयल्स आते हैं। इसके अलावा जो वैक्सेस हैं वो क्या हैं, वो भी Lipids हैं। और बहुत सारे जो विटामिन्स हैं वो भी किससे मिलके बने हुए हैं, लिपिड से। और अगर Lipids की बात करें कि ये किस से मिलके बने हुए हैं, जैसे कि अगर हम एक बिल्डिंग की बात करते हैं, इमारत की बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि वो ईंटों से मिलके बनी हुई है, तो हम ये कह सकते हैं कि ईंट उसका क्या है, मोनोमर है। इसी तरह से अगर Lipids की बात करें कि लिपिड किन से मिलके बने हुए हैं, इनका मोनोमर क्या है, तो हम देखते हैं इनका मोनोमर जो है वो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है। और ये जो मोनोमर है ये मिलके क्या बनाते हैं, फैट्स बनाते हैं, यानी कि क्या बन रहे हैं, Lipids बन रहे हैं। अब जैसे कि यहाँ पर हम अपने सामने डायग्राम में देख रहे हैं कि ये जो है ये एक यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मॉलिक्यूल है जिसे हम क्या कहेंगे कि ये क्या है, ये है ग्लिसरॉल। और इसके आगे जो है तीन Fatty Acids की चेन नज़र आ रही है। और अगर हम इसको थोड़ा और इनलार्ज करके बड़ा करके देखें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो क्या है ये है ग्लिसरॉल। यहाँ पे लाइन हम थोड़ी सही नहीं लगा सके तो यहाँ पर क्लियर नज़र आएगा कि ये क्या है, ये ग्लिसरॉल और उसके आगे तीन जो चेन नज़र आ रही है ये Fatty Acids की चेन है। यानी ये तीन Fatty Acids की चेन जब मिलती हैं एक ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल के साथ तो बना देती हैं ट्राइग्लिसराइड, जैसे कि यहाँ पर भी हम देख रहे हैं। और ट्राइग्लिसराइड को क्या कहेंगे कि वो क्या है, वो है फैट्स। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो मोनोमर्स हैं वो कंडेंस करके क्या बना देते हैं, फैट्स और ऑयल बना देते हैं। कंडेंस वैसे तो गाढ़ा होने को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर हम इसे इसलिए इस्तेमाल करें क्योंकि हम देख रहे हैं कि मोनोमर जो हैं वो मिलते हैं और मिलने के बाद वो क्या बना देते हैं, वो हमारे पास फैट्स या ऑयल बना देते हैं। अब आपने देखा होगा अगर ऑयल को कि क्या वो पानी में मिक्स हो सकता है, तो आपने देखा होगा कि जो फैट्स या ऑयल्स होते हैं वो इनसॉल्युबल इन वाटर होते हैं, यानी कि वो पानी में हल नहीं हो सकते। इसके अलावा अगर हम एक और चीज़ देखें तो हम देखते हैं कि जो Fatty Acids हैं वो या तो सैचुरेटेड होते हैं या फिर वो क्या होते हैं, या फिर वो अनसैचुरेटेड होते हैं। तो हम अपने सामने अनसैचुरेटेड फैटी एसिड का स्ट्रक्चर भी ले आते हैं। अब अगर हम दोनों में डिफरेंस देखें कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, तो हम देखते हैं कि जो सैचुरेटेड Fatty Acids हैं उसमें जो कार्बन कार्बन की चेन है उन सब में सिंगल बॉन्ड मौजूद है। लेकिन जब हम देखते हैं अनसैचुरेटेड फैटी एसिड को, तो अगर चेन में कोई एक भी डबल बॉन्ड मौजूद हो, जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डबल बॉन्ड मौजूद है, तो इस तरह के जो Fatty Acids हैं उन्हें कहा जाता है अनसैचुरेटेड Fatty Acids. अब अगर हम बात कर लें कि जो Lipids जिनके अंदर सैचुरेटेड Fatty Acids होते हैं उनके क्या खसूसियात होंगी या फिर वो हमें किस तरह के नज़र आते हैं दिखने में, तो हम देखते हैं कि वो सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर के ऊपर। जैसे कि अगर आपने घी देखा होगा तो घी क्या है, वो सॉलिड स्टेट होती है, यानी कि ठोस फॉर्म में मौजूद होता है। तो जो सैचुरेटेड फैटी एसिड हैं वो रूम टेम्परेचर के ऊपर सॉलिड होते हैं। इसी तरह से अब अगर हम बात कर लें अनसैचुरेटेड Fatty Acids की कि जो अनसैचुरेटेड Fatty Acids हैं उनको देखा जाए तो हम देखते हैं कि वो रूम टेम्परेचर के ऊपर लिक्विड फॉर्म में होते हैं, यानी कि माया फॉर्म में होते हैं। जैसे कि अगर ऑयल की बात करें तो ऑयल किस फॉर्म में होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है। अब हम साथ में एग्जाम्पल देख लेते हैं कि अगर हम देखें बटर को, मक्खन को, तो हम देखते हैं कि उसके अंदर 70% सैचुरेटेड और 30% और 30% उसमें अनसैचुरेटेड फैटी एसिड मौजूद होता है। तो उसको अगर हम देखें तो वो हमें बटर, मक्खन किस फॉर्म में नज़र आता है, सॉलिड फॉर्म में, क्योंकि उसमें ज़्यादा सैचुरेटेड Fatty Acids मौजूद होते हैं। इसी तरह से अगर हम देखें सनफ्लावर को, तो जब हम देखते हैं सनफ्लावर तो उसमें हम देखते हैं कि क्या मौजूद है, 75% अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। तो इनके बीजों से क्या निकलता है, तेल निकलता है, ऑयल निकलता है, जो कि लिक्विड फॉर्म है। इसी तरह से अब अगर हम बात कर लें सोर्सेज की, यानी कि Lipids जो हैं वो किन किन ज़राए से हासिल होते हैं। तो उसके लिए हम साथ में अपने सामने डायग्राम भी ले आते हैं कि कौन कौन से सोर्सेज हैं, जैसे कि यहाँ पर भी हम अपने सामने देख रहे हैं, उसमें हम देख रहे हैं कि फैटी मीट मौजूद हो सकता है, यानी कि वो गोश्त जिसमें साथ में क्या मौजूद हो, चर्बी मौजूद हो। इसके अलावा हमने बटर की बात की कि बटर क्या है, वो भी लिपिड है, घी जो है वो लिपिड है। इसी तरह से अगर हम बटर की बात करें, मक्खन जो है वो किससे लेते हैं, मिल्क से लेते हैं, तो इसका मतलब है उसके अंदर भी Lipids मौजूद होते हैं। इसी तरह से हम देखते हैं कि जो एग्स हैं उनमें भी Lipids मौजूद होता है। इसी तरह चीज़, अगर पनीर की बात की जाए, उसमें, ड्राई फ्रूट्स में और सनफ्लावर, जैसे कि हमने ऊपर बात की थी कि जो सूरजमुखी का बीज है उसमें भी क्या मौजूद होते हैं, Lipids मौजूद होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम फिश भी देख रहे हैं, इसके अलावा हम यहाँ पर ऑलिव ऑलिव्स देख रहे हैं यानी जैतून। तो हम देख रहे हैं कि इन सारी चीज़ों में क्या मौजूद होते हैं, Lipids, या फिर हम कहेंगे कि क्या मौजूद हैं, फैट्स मौजूद हैं। और फैट्स को क्या कहा जाता है, ट्राइग्लिसराइड्स भी कहा जाता है। अब अगर हम इनकी एनर्जी वैल्यू देखें, यानी कि जब हम Lipids लेते हैं तो उससे कितनी एनर्जी, कितनी ताकत मिलती है, तो हम देखते हैं कि अगर एक ग्राम Lipids हो तो उससे नाइन किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है, यानी कितनी मिलती है, नाइन किलो कैलोरी, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा हम साथ में इनके मेटाबॉलिक फंक्शंस को देख लेते हैं। तो जब हम देखते हैं मेटाबॉलिक फंक्शंस तो उसके लिए हमें पहले क्या समझना ज़रूरी है, जैसे हमने पहले बात की, यूजफुल सोर्स है एनर्जी का, यानी कि इनसे एनर्जी बहुत मिलती है। जैसे हमने पहले बात की कि पर ग्राम नाइन किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है लिपिड से। और जब हम देखते हैं कि अगर कभी ऐसा हो कि कार्बोहाइड्रेट से एनर्जी की रिक्वायरमेंट पूरी ना हो रही हो, यानी कि जब कैलोरीज जो है उनका शॉर्टेज हो रहा हो, तो फिर क्या होता है, बॉडी कहाँ से एनर्जी लेती है, या फिर हम कहेंगे कि वो कैलोरीज कहाँ से ले रही होती है, वो कैलोरीज ले रही होती है फैट से। इसके अलावा जैसे कि पहले हमने बात की कि जब सेल की मेम्ब्रेन्स जो हैं उसमें क्या मौजूद होते हैं, उसमें भी मौजूद होते हैं Lipids. इसके अलावा हमारी बॉडी में एक सिस्टम है जिसे कि नर्वस सिस्टम कहा जाता है, जो कि ख़ास किस्म के सेल्स जिन्हें कि न्यूरॉन कहा जाता है उनसे मिलके बना हुआ है। तो न्यूरॉन के बाहर एक शीथ मौजूद होती है, वो भी मिलके बनी हुई है लिपिड से। इसके अलावा हम देखते हैं कि बहुत सारे हार्मोन्स जो हैं उनमें लिपिड मौजूद होता है, बहुत सारे विटामिन्स, जैसे कि हमने ऊपर भी बात की थी कि विटामिन्स में भी Lipids है। और अगर हम देखें कौन-कौन से विटामिन्स, तो उसमें हम देख रहे हैं A, D, E and K. Lipids का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने में, यानी कि जो बॉडी के दर्जा हरारत है उसको भी Lipids रेगुलेट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हमने डिस्कस किया Lipids के बारे में।